हेलो फ्रेंड वेलकम टू सिक्षा कैसे आप सब सबसे पहले तो शमा चाहूंगा सब लोगों से कि लेक्चर्स जो वादा हुआ था कि कंटिनुसली लेक्चर्स मिलते रहेंगे एपिएफो के करेंट अफेर्स के हंडर्ड लेक्चर्स हम लोगों ने कवर करने का मैंने प्रॉमिस किया था आप लोगों से पर पिछले कुछ दिनों में लेक्चर्स आपको नहीं मिल पाए उसके लिए बहुत-बहुत शमा चाहता ह करा लिए बहुत शमा लोगों के मैसीज आए कमेंट्स आ रहे थे कमेंट्स को भी मैं अंसर नहीं कर पा रहा था को इस चीज पर पारी थी वह टुट लाइक तेल यू की कोविड पॉजिटिव जो है आई वस टेस्टिड पॉजिटिव फॉर करोना अंड उसी वज़ए से म मेरे फैमिली में भी मेरे घर पर मेरे पेरेंट्स को भी सबको जो है पॉजिटिव उनका आ गया था जिसकी वज़े से यह लेक्चर्ज जो है मैंने आपको प्रोवाइड करा पाया अभी भी I am recovering, अभी I have not been tested negative, अभी भी मैं पॉजिटिव ही हूँ लेकिन फिर भी अब आपके admit cards भी आ गए है because थोड़ा सा better मैं हुआ हूँ तो I'll try कि अब मैं lectures आपको continuously provide करूँ जितना हो सके क्योंकि breathing problem थोड़ा सा जब हम lecture record करते हैं तो थोड़ा breathing problem होता है जिसकी वज़े से मैं lectures नहीं record कर पा रहा था अब हम try करेंगे कि आपको lectures provide कर सकें time पर ठीक है तो जो बीट गया उस समय को cover करने की कोशिश भी पूरी तरह से करेंगे बस आप लोगों की दुआएं चाहिए चलिए तो lecture number 5 देखेंगे current affairs का already 4 lectures हम देख चुके हैं 10 questions cover करेंगे इस lecture में भी चलिए प्रोसेस होई रहेगा question आपके सामने आएगा उसको समझ लेना है और उसके बाद पहले उसको खुद से अंसर करने की कोशिश करनी है and then further आपने आगे बढ़ना है पहला question factual question है grant renaissance dam is located across which of the falling river अब आपने इसको यह नहीं समझना कि यह geography का question है ठीक है इसको यह मत लेना कि geography सर्थ syllabus में ही नहीं आप क्यों पूछ रहे हो देखो current affairs and development issues आपका syllabus में लिखा है तो अगर current में कुछ आया है तो वो अपने लिए important हो जाता है फिर सवाल उसमें से बन सकता है ठीक है ना यह Grand Renaissance Dam कभी ना कभी हर साल किसी ना किसी समय पे news में आ जाता है ठीक है तो यह आपको बताना है कौनसी river के उपर बना है यारलूंग, जैंगबो, तिबित में मेकॉंग, चाइना, जेंगू, ब्राजील या फिर Blue Nile, एथियोपिया कौनसे river के उपर यह dam जो है, construct किया गया है तो अंसर यहां पर क्या होगा अंसर होगा आपका option D Blue Nile, एथियोपिया पर यह particular dam जो है, वो बनाया गया है न्यूज में क्यों रहता है, वो भी देख लेते हैं तो 2011 में इसकी construction जो है, वो शुरू हुई थी यह dam जो है, बेसिकली एथियोपिया का गोल है because it can provide, you know, electricity to its population and development में काफी जाधा important role play करेगा लेकिन इस dam के वज़े से जो dispute है, वो रहता है दो countries के बीच में, एथियोपिया और एजिप्ट, इन दो countries के बीच में dispute रहता है, एजिप्ट जो है, वो continuously oppose करता है to the construction of the Grand Renaissance Dam, क्योंकि उसकी water security इससे impact होती है, alright and Sudan भी कभी ना कभी किसी ना किसी reason से, इस conflict में, इस dispute में drag हो जाता है जिसकी वज़े से ये news में रहता है, ठीक है तो आपने mainly क्या याद रखना है एक तो Blue Nile Tributory के ओपर बना हुआ है, Grand Renaissance Dam, ये याद रखना है country, कौन सी country construct कर रही है ये भी याद रखना है, और कौन सी countries के बीच में dispute है, एथियोपिया Egypt main dispute parties है और Sudan जो है, एक outer dispute party है, ठीक है, तो ये भी आपने याद रखना है, question पूछा जा सकता है statement based बना करके, ठीक है जी one क्या कहता है, कि goldilock zone is a habitable zone around a star where it is not too hot and not too cold for liquid water to exist on the surface of surrounding planet ना जादा गरम है, ना जादा ठंडा है, जिससे liquid water की form में exist कर सकता है earth is in the sun's goldilock zone, आपको बताना है इन में से कौन सा statement correct है पहला, दूसरा, दोनों या फिर कोई भी नहीं, goldilock zone के उपर सवाल, UPSC ने बहुत बार पूछा है, different, different exams में civil services के exam में भी पूछा जा चुका है CDS के exam में भी पूछा जा चुका है ठीक है, और इक goldilock zone क्योंकि news में कभी ना कभी आ जाता है science वाले section में news paper के इसको पूछ लेते हैं ठीक है, answer इस case में क्या होगा answer यह आपके दोनों statement ठीक है तो option C will be the correct answer अब देखो astronomers ने एक दुनिया का सबसे बड़ा initiative जो है वो run कर रहे हैं to look for alien life तो इन लोगों ने एक radio wave emission जो है वो पकड़ा है कहां से? Proxima century के पास Proxima century जो है, यह closest star है हमारे sun के, ठीक है तो scientists का कहना है, astronomers का कहना है कि Proxima century के पास से, जहां से यह radio waves catch किये गए हैं, वहाँ पर goldilock zone बनने के पूरे-पूरी conditions है, ठीक है, अब यह goldilock zone क्या होता है, habitable zone हम इसको बोलते हैं, ठीक है, is the area around a star, जैसे अब हमारे solar system के case में स्टार कौन हो गया, sun, ठीक है जहां पर ना जादा गरम है, ना जादा ठंडा है, not too cold, not too hot, जिसकी वज़े से liquid form में water जो है, exist कर सकता है उस planet पे, अगर अब आप अर्थ देखते हो, तो अर्थ sun के goldilocks zone में है, अगर अर्थ Pluto की जगा पर होता, तो water freeze कर जाता सारा, या फिर अर्थ अगर mercury की जगा पर होता, तो water boil कर जाता सारा, लेकिन अर्थ पर, अर्थ उस location पर है, ना जहाँ पर जादा ठंडा है, ना गरम है, जिसकी वज़े से water is in the liquid form और उसको हम goldilocks zone कहते हैं ठीक है, goldilocks zone के उपर और भी बहुत सारे सवाल जो है, वो पूछे गए है पिछले सालों में, देख लेना एक बार google करके, ठीक है, चलो question number 3 देखो प्रवासी भारतिय दिवस के उपर सवाल पूछा गया है, तो 16 बार प्रवासी भारतिय दिवस बनाया गया था यार SSC के paper में आता है, या computer के paper में आता है, तो देखो जो आपको लगता है question की नहीं है, आपके इससे insult हो रही है उस question को करने से, तो आप उसको आगे कर दो, या फिर आप मत देखो ऐसा कुछ compulsory नहीं है ठीक है, मैं अपने experience के हिसाब से आपको questions करा रहा हूँ, factual questions UPSC के paper में पिछले 3-4 साल के paper उठा करके देखो अलग-अलग paper जो UPSC ने लिए है facts के उपर UPSC बहुत ज़्यादा target करने लगा है, ठीक है, तो हमें उसको ले करके चलना पड़ेगा, paper से बाहर निकलने के बाद UPSC को predict करने वाले जो लोग होते हैं, वो सबसे ज़्यादा रो रहे होते हैं जो prediction करने में लगे हुए रहते हैं पुरा time की UPSC ये पूछेगा, ये नहीं पूछेगा, वो सबसे ज़्यादा रोते हैं paper से बाहर निकलने के बाद, ये चीज आपने ध्यान में रखनी है, तो तो सोलवे प्रवासी धारत भारतिया दिवस का theme आपको बताना है, option A कहता है 100 years of Gandhi's return from South Africa, option B अपना भारत, अपना गौरव, option C, redefining engagement with the Indian diaspora, and option D is contributing to आत्म निर्भर भारत, इस में से कौन सा थी, मैं देखो, question में और भी बड़ी सारी information आपको provided है एक तो सोलवा था, ये भी पता होना चाहिए statement based question में आपो डाल सकता है statement, कि in 2021 16th प्रवासी भारतिय दिवस was celebrated, और 14th प्रवासी भारतिय दिवस was celebrated, इस तरह से वो पूठ सकता है, तो आपको पता होना चाहिए वो भी, answer इस case में हो जाएगा आपका option D, contributing to आत्मनिर्भर भारत, ठीक है, तो प्रवासी भारतिय दिवस के बारे में देखें, ये जो आपका प्रवासी भारतिय दिवस है, ये दो साल में एक बार celebrate किया जाता है यानि कि bainial है, ये भी आद रखना है statement based question बन सकता है इसके उपर कि bainial है, या हर साल बनाया जाता है या क्या हिसाब किताब है, ठीक है, और तारीख आपने आद रखनी है, January 9, 2021 ठीक है, जी, Moody ने इस बार ये inaugurate किया था, New Delhi में और इस बार के चीफ गेस थे, वो थे President Santokhi, Suriname country से और theme था, Contributing to आत्मनेरबर भारत, तो ये कुछ facts हैं जो आपने याद रखने हैं, इनके उपर statement based question भी आपका बन सकता है, चलिए next question देखते हैं, again factual question है, which state government has launched a website, cost form for water conservation under Indo-German program, climate change adoption in the Himalaya, ठीक है, तो water conservation के लिए, Indo-German program के अंडर, ये particular website जो है वो launch की गई है, direct factual question है दो इस question के chances बहुत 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 कम हैं, minimum chances हैं, लेकिन काम मेरा यही है कि आपको जो minimum chances वाले question है, वो भी यहाँ पर एक-दो, एक-दो करके देता रहूँ, ठीक है, इसका आने का chance बहुत जादा कम है, ठीक है लिटरली ये question UPSC नहीं पूचता है पर इसको डाला गया है, जान बूच कर ताकि अपना प्रिपरेशन 100% रहे, तो answer यहाँ पर क्या हो पूचा था, एक और question दे रहा हूँ, क्योंकि यह important current affair news है, इसके उपर question आप expect कर सकते हो, कि आप से पूचा जाएगा payment infrastructure development fund, 100% chances है, तो statement कह क्या है पहला statement कह रहा है, the fund under the scheme will be used to subsidize banks as well as non-banks for deploying payment infrastructure ठीक है जी, दूसरा कह रहा है the implementation of its target shall be monitored by RBI, RBI monitor करेगा, इन में से correct statement कौन सा है, आपको बताना है, one only, two only both, one and two, और neither ठीक है, जी, payment infrastructure development fund, इसको detail में समझेंगे इस fund को भी, पहले भी इसको देखा है, हमने, पहले भी question कर चुके है इसके उपर, answer यहाँ पर option C रहेगा दोनों statements correct है, ठीक है तो RBI ने announce किया था recently operationalization of this payment infrastructure development fund, इसका objective क्या है इस fund का, ताकि payment acceptance infrastructure develop किया जा सके, tier 3 to tier 6 cities में, यह भी आपने याद रखना है, यह important है, statement based question में वो डाल सकता है, UPSC paper में, कि payment infrastructure development fund का जो काम है, वो कौनसी cities के अंदर development करना है, तो tier 3 to tier 6, यह भी आपने रखना है, और special focus रखा जाएगा North Eastern States के ओपर, ठीक है, इसके लिए advisory council भी बनाई गई है, जो RBI deputy governor BP Canungo के अंदर constitute की गई है, जो सारा यह देखेगी कि scheme ठीक से implement हो रही है, या नहीं हो रही है और यह जो fund है, यह subsidize करेगा banks को, as well as non-banks को, ताकि जो payment infrastructure है, उसको create किया जा सके, ठीक है, तो यह बहुत important facts है, सारे के सारे, जो आपने अच्छे से याद कर लेने हैं, ओर रे, चलिए, next question देखते हैं, sixth question देखते हैं, राष्ट्य काम देनू आयोग से related, आपको statements given है, पहला statement कहा कहा रहा है, it has been constituted to organize animal husbandry on modern and scientific lines, ठीक है, दूसरा statement कहा रहा है, its functions are an integral part of राष्ट्य गोकुल mission, देखो, यह question अब exactly current का नहीं है, क्योंकि scheme बहुत जादा पुरानी है, social security में भी आप इसको डाल सकते हो, ठीक है, क्योंकि farmer protection की भी यहाँ पर बात हो जाती है, farmer income की भी यहाँ पर बात हो जाती है, animal husbandry की भी यहाँ पर बात हो जाती है, ठीक है, तो multiple areas में इस question को आप रख सकते हो, तो options आपके पास यह हैं, कि आपको बताना है कौन सा statement इन में से correct रहेगा, one only, two only, both, या फिर neither, तो answer इस case में इस question का रहेगा, option C, both, ठीक है, once again, दोनों statements correct हैं, तो देख लेते हैं, तो यह news में क्यों था, सबसे पहले वो देख लेते हैं, तो राश्ट्रे कामदहिनू आयोग ने recently एक कामदहिनू गव विज्ञान प्रचर प्रसर exam, जो है, एक paper रखा था, इसका mainly aim ये था, कि लोगों के अंदर curiosity, जो है, developed की जा सके, related to the importance of cows, और sensitize किया जा सके, educate किया जा सके, लोगों को, related to the indigenous bovine species, okay, अब आपका जो राश्ट्रे कामदहिनू आयोग है, इसको constitute किया गया है, to organize animal husbandry on modern and scientific lines, alright, जा सके, ताकि जो steps है, वो लिये जा सके, ताकि breeds को improve किया जा सके, preserve किया जा सके, breeds को, cow slaughter को, जो है, वो prohibit किया सके, उसके इलावा, अगर आप देखें, जो राश्ट्रे कामदहिनू आयोग है, ये एक high powered permanent body है, ठीक है, और इसका काम क्या है, ये policies formulate करती है, directions provide करती है, ताकि जो various schemes है, related to cow protection, to cattle protection, उनको implement किया सके, साथी साथ, livelihood generate किया सके, small and marginal farmers के लिए, women के लिए, youth entrepreneurs के लिए, ठीक है जी, and ये जो आपका राश्ट्रे कामदहिनू आयोग है, it functions as an integral part of राश्ट्रे गूकुल mission, ये भी एक important point है, जो आपने हाद रखना है, राश्ट्रे गूकुल mission को भी हम discuss करेंगे detail में, जिब हम राश्ट्रे गूकुल mission के ऊपर आपको एक और question कराएंगे अभी आगे आने वाली videos में, तब उसके related भी हम detail जो है discuss करेंगे, चलिए, 7th question देखेंगे, related to a particular species, ठीक है, environment से related to current affairs and development issues में आपसे सवाल पूचाई जा सकते हैं, तो consider the following statement with respect to caracal, तो medium-sized wild cat है, जो Assam और रुनाचल में मिलती है, दूसरी statement क्या कह रहा है, the standing committee of national board of wildlife has recently approved the inclusion of caracal into the list of critically endangered species, critically endangered species की list में, इसको had किया गया है, तो आपको बताना है कौन सा statement correct है, option A, one only, B, two only, C, both, या फिदी neither, देखें, मैं आपको बार-बार कह रहा हूँ, पहले भी मैंने आपको एक चीज़ बोली है, कि आप अपनी health के उपर बहुत ज़्यादा focus रखें, बाहर बिल्कुल मत जाएं अभी, जब तक आपका exam नहीं हो जाता, बहुत ज़्यादा, जो, अब तो क्योंकि मैं इस चीज़ को ले चुका हूँ, अपने उपर, तो I can share my experience, इस body इतनी ज़्यादा weak हो जाती है, कि आपकी पढ़ाई बहुत ज़्यादा compromise उससे हो जाएगी, अभी बोलते बोलते भी, आपको ऐसा लगेगा कि, पता नहीं, आपने कौनसा पहाड तोड़ दिया है, तो सेहत का दियान आपने बहुत ज़्यादा अभी रखना है, आपका paper खराब हो जाएगा नहीं, तो मैं आपको seriously बता रहा हूँ, ठीक है, चलो, तो इनमें से correct statement है, आपका option B, ठीक है, two only सही है, पहला statement गलत है, क्योंकि ये असाम और रुनाचल में नहीं मिलती है, राजस्तान और गुजरात वाले एरिया में आपको मिलती है, ठीक है थी, तो standing committee of national board of wildlife की meeting हुई थी, 60th meeting थी, और इस meeting में इस committee ने कुछ advisories जो है, अप्रूफ किये related to the human wildlife conflict, और साथी साथ इस particular committee ने, kerical नाम की जो species है, उसको critically endangered species में add करने के लिए अप्रूफ कर दिया है, ठीक है, तो medium size wild cat है, जो राजस्तान और गुजरात रीजन में मिलती है, पहला statement इसलिए आपका गलत हो गया, और conservation status अगर internationally बात करें, तो IUCN के least concern में है, ठीक है, तो इस चीज़ में confused नहीं होना, जो standing committee of national board of wildlife है, उन्होंने इसको, जो है, किसमें डाला है, critically endangered में, पर IUCN red list में ये least concern में है, और schedule 1 में आती है, Wildlife Protection Act के, और sites के appendix 1 में ये particular species आती है, और राइट, चलिए, एर्थ question देखेंगे, तो ये particular scheme जो है, आत्मनीरबर भारत package के अंडर लेकर के आई गई थी, जिसमें states को बोला गया था, कि अगर वो चार reform areas में से, तीन reforms लेकर आते हैं, चार reforms जो है, वो Ministry of Finance ने लिस्ट किये थे, तो उन चार में से, अगर तीन reforms वो states लेकर के आते हैं, तो उनको additional, जो loan है, additional grants जहें, वो provide किये जाएंगे, ठीक है, Central Government दोवरा, ठीक है, तो चार में से, आपको बताना है, कि वो कौन से चार reforms थे, इन में से कौन से वो चार reforms में थे, option, one is power sector, urban local body, ease of doing business, one nation, one ration card, ठीक है, तो आपको बताना है, कौन से इन में से वो जहें, आपके reforms थे, आपके रिफॉर्म्स थे, चलिए, तो answer इस case में क्या होगा, answer इस case में होगा, आपका option D, 1234, चारों के चारों, वो reforms आपके रहेंगे, ठीक है, तो इन चार में से तीन में, अगर reform आते हैं, तो जो state government होगी, वो eligible होती है, for extra funding, ओके, चलिए, तो 12th October 2020, को finance minister ने, ये scheme announce की थी, under the आत्मनेरभर भारत package, और ये basically, state governments का capital, expenditure को boost करने के लिए, एक scheme लेकर के, आई गई थी, ओके, चलिए, 9th question देखेंगे, Merapi volcano, sometime seen in news, is located in, कहां पर ये located है, Merapi volcano, option A, Italy, B, Japan, C, Indonesia, और D, Philippines, कौन सी country में ये located है, रेखो, ये इसलिए पुछा गया है, क्योंकि, volcano erupt हुआ था ये recently, ठीक है, factual question है, either you know it, or you don't know it, so the answer here is, option C, Indonesia, Indonesia is the correct answer, चलिए, last question देखेंगे, which of the following ministries, has launched, freight business development portal, factual question है, chances पूछे जाने के, बहुत ज़्यादा कम है, पर news में काफी जादा आया था, news papers ने काफी जादा, इसको कवर किया था, freight business development portal को, तो कौन सी ministry ने ये launch किया है, ministry of finance, ministry of corporate affairs, ministry of railways, or ministry of port shipping and waterways, तो इसमें answer होगा, आपका option C, ministry of railways ने इसको launch किया था, basic जो agenda था, वो क्या था, क्योंकि, ताकि railways का freight business, जो है उसको develop किया जा सके, तो उसी वज़े से, ये particular portal जो है, जो है launch किया गया था, जो है जादा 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 प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे, alright, and PDF files का भी solution कुछ ना कुछ निका लेंगे, उसके बारे में भी चिंता ना करें, बाकी की videos आपकी screen के उपर आचुके हैं, वो भी आप देख सकते हैं, तो मिलेंगे next video में, तब तक के लियो, all the best, and keep yourself safe and healthy, bye-bye.